Assalamualaikum my dear students, for you all, class 5, इसमें हमारा टापिक है धी हुमेंबाडी, वुक पेज नमबर 17 और लेक्चर नमबर हमारा है 14 इस चैप्टर का, आज हमारा इस चैप्टर कम्ठीट हो जाएदा, इसके बाद इंशाला ताला कर हम अपना सेकंड चैप्टर वो स्टार करें, बुक टेज न वो करेंगे, question number 7 है, name the two types of joints and give an example of each, के जो two types of joints की आप वो बताएं कोन सी हैं और इसमें से हरे की example भी देएं, the two types of joints are, जो joints की two types हैं, वो कोन-कोन सी एक हाइं, giant है और दूसरे ball and socket giant है, यह दोना तरह के joint जो हैं, वो हमारा बादी के दर present हैं, इसमें example जो है, यह knee and elbow जो हैं जो हमारे एक्जांपल घनी दियसे केyst्नी खाने हें के की inform cash देएं, इसमेंकी the backust बारा सी वो हमारे गोल सी थींमे जाइंठकी, जाइंखरा जाइंージ मृ जाइन की, वो कि से जाइंठकी जात्य हैं, बार का की आप आजिया जाइन, आजिए जाइन की जाइन की, जार्य आज कर दिया है तो इनके आंसर जो हैं हम भूक से ही करेंगे आप फोले रखें ताकि आप क्या तरही जी लिव को देख सकेंगे नुरसे ही इंदर करने में वह सकते हैं कि उद्धि आमगी में एकनितरी पूंशन भी कहिंग थे उदन मीश्य उसलंद करें SAME में जाती हैं फिर वहां से लाजन स्वाल इंटस्टाइब में जाएगी और सारा प्रॉस्टिस होता है हमने सारा डिस्कस किया हुआ था तो अब आप इसका आंसर जो है वह है बुक पेज नंबर 15 पर आप खोड़ें को पेज नंबर 15 फोरन से और फिर इसी डायागरांड को लेकर आप अपने वर्ड्स में भी सारे जो क्वेस्टन है उसका आंसर बहुत ही एज़ी है इसका आंसर बेसिकल यह सारा घंता है आप इसको कुछ पॉइंट सो भी कर सकते हैं अपने वर्ड्स में लिखना चाहें तो उस तरह से लिखने ठीक है तो बेसिकली यह बहुत इजी होगा गर आप क्या करेंगे अपनी ड्याग्रांड जो हम उसको ड्रा कर एंप इसी करते हैं तो यह बहुत इसी होता है हम नेक्स्ट्सिंग पर आएं प्लाइए क्लय नुम्बर तो नाइंफ है हमारा वात मेंट अधा दा उन्री सिस्टम के मा नालमा अपने नालमा और फंक्शनिल होती है लिए फंक्शनिल होती है human body की इसको नालमा रिखने में किस तरह से नालमा काम करते है human body उसमें एक या रोल प्ले करता है इसका अंसर है बुख page number 16 से और यह बहुत ज़्यदा है हमारे लिए फंक्शन जो इसका urinary system का तो यह चोटा ही है आप page number 16 से यह इसकी diagram नजर आ रही है आप इसकी diagram को करें और इसको ची तरह से एक दफार reload करें तो आपको दूबारा इसको explain करना आपने words में जिदी आ बहुत इजी है अब आज हमारा यह chapter complete हो चुका है chapter number जो फर्स्ट है अब कल हम chapter number 2 करेंगे आप गर्में questions को ची तरह से learn करें थैंग रियो